गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी? स्टूडेंट्स, आज इस वीडियो में मैं आपको कक्षा तीन की गणित विषय की प्रश्नावली तीन, कुछ लेना कुछ देना के क्वेश्चन आंसर हल करवाऊंगी। चलिए स्टार्ट करते हैं। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, रामू ने दुकानदार से छिहत्तर रुपये की सब्ज़ी खरीदी और उसे सौ रुपये का नोट दिया, तो दुकानदार उसे कितने रुपए वापस देगा? देखो, उसने सौ रुपये का नोट दे दिया और छिहत्तर रुपये की सब्ज़ी खरीद ली, तो उसे वापस कितने मिलेंगे? इसमें से घटाओ, कम होके ही मिलेंगे ना, तो कम के लिए हम घटा करते हैं, इसकी घटा कर देंगे हम इससे, ठीक है। कितने रुपए वापस मिलेंगे उसको? चौबीस रुपये, ठीक है। राइट ऑप्शन होगा हमारा ग। अगला क्वेश्चन है, अमन के पास दो हज़ार रुपये का नोट है, उसमें से आठ सौ रुपये की वर्दी खरीद लेता है, अब बताओ कितने रुपए बचेंगे? तो बच्चों दो हज़ार रुपये का नोट था, अब उसने इनमें से खर्च कर दिए कुछ, यानी आठ सौ रुपये खर्च कर दिए, तो दो हज़ार से ज़्यादा तो नहीं बचेंगे, कम बचेंगे, कम के लिए हम घटा कर देंगे, ठीक है। हमारे पास सॉरी अमन के पास बारह सौ रुपये शेष बचेंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, विराट कोहली टेस्ट में टेस्ट मैच खेलता है, उसने पहले दिन का खेल ख़त्म होने तक अट्ठानवे रन बनाए, दूसरे दिन उसमें इतने रन बनाए कि पहले वालों को मिलाकर दोहरा शतक बना। ओके, तो बताओ उसने दूसरे दिन कितने रन बनाए? देखो एक सौ अट्ठानवे, नहीं सॉरी अट्ठानवे रन बनाए उसने, और दूसरे दिन दूसरे दिन के जोड़ के उसके टोटल हो गए दोहरा शतक, यानी दो सौ, एक शतक में सौ और दोहरा शतक दो सौ, तो दो सौ हो गए। तो दो सौ प्राप्त करने के लिए हमें उस अठानवे तो उसने बता दिया कि पहले दिन अट्ठानवे बनाए थे, लेकिन दूसरे दिन नहीं बताया कि कितने बनाए थे। तो दो सौ और अट्ठानवे में कितना डिफरेंस है? दो सौ और अट्ठानवे में डिफरेंस है कितने का, वो हमारा राइट आंसर होगा, ठीक है। राइट आंसर ये आएगा हमारा एक सौ दो, सॉरी एक सौ दो, राइट ऑप्शन होगा एक सौ दो, यानी उसने एक सौ दो रन बनाए तो दोहरा शतक हो गया कंप्लीट। अगला क्वेश्चन है, सोनू तीसरी और चौथी कक्षा के गरीब बच्चों के लिए चंदा एकत्रित करता है। उसे तीसरी कक्षा से आठ सौ चालीस रुपये, चौथी कक्षा से छः सौ साठ रुपये मिला हो, तो अब उसके पास कुल कितने, कुल का मतलब होता है टोटल, कितने रुपए इकट्ठे हो गए, जोड़, यानी छः सौ चालीस और आठ सौ सॉरी आठ सौ चालीस और छः सौ साठ को ऐड कर देंगे हम, जोड़ देंगे, पंद्रह सौ, यानी एक हज़ार पाँच सौ रुपये उसके साथ पास ऐड हो गए। अब इनको हमें यहाँ पे जोड़ करके लिख देना है आंसर में, और फिर बारह, ठीक है। राइट ऑप्शन होगा हमारा, यहाँ पे क्या आंसर होगा, ये क्या छः सौ पचास, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, दी गई संख्या को इस क्रम में लगाओ कि समीकरण का सही, समीकरण सही बन जाए, ठीक है। अब इसमें हमें या तो हम दोनों छोटे से बड़े की तरफ लगा सकते हैं या बड़े से छोटे की तरफ। तो छोटे से बड़े की तरफ लगाएंगे तो तीन सौ, फिर चार सौ, फिर सात सौ आएगा, ठीक है। और बड़े से छोटे की तरफ लगाएंगे तो सबसे पहले बड़ा है सात सौ, फिर चार सौ, फिर होगा तीन सौ। तो इसमें राइट ऑप्शन हमारा घ होगा। इसमें ख और क और ग दोनों ही सही है, ठीक है। अगला क्वेश्चन होगा, इसमें हमें क्या करना है, आपको पता है साइन से पता चल रहा है, निशान से क्या जोड़ का निशान है, तो हमें जोड़ करना है इसमें। ये हमारा ग राइट ऑप्शन होगा। बॉक्स में संख्या भरें। देखो बच्चों, यहाँ पे टोटल हमारा जोड़ क्या आया पाँच सौ। इसमें हमने यहाँ पे कुछ जोड़ा तो आंसर हमारा पाँच सौ आया। तो ये डिफरेंस निकालना है दोनों का, कितना डिफरेंस है, पाँच सौ टोटल है, एक संख्या है तीन सौ चौदह, तो दोनों का जो अंतर होगा वही हमारी ये वाली संख्या आ जाएगी। दस में से चार घटा दिए छः, नौ में से एक गया आठ, चार में से तीन, एक सौ छियासी। राइट ऑप्शन होगा हमारा एक सौ छियासी, क्योंकि हम अगर हम तीन सौ चौदह में एक सौ छियासी को ऐड करेंगे तो पाँच सौ हमें उत्तर मिलेगा। अब देखो इसको कंप्लीट करना है, ठीक है, पूरा करो। तो इसमें क्या करना है, इसमें भी हमें क्या करना है, ऐड करना है। और यहाँ इनको ऐड करेंगे हम सबसे पहले दोनों को, और फिर यहाँ पे क्या आंसर आएगा, क्योंकि ये दोनों संख्याएं बराबर हैं, ठीक है, ये और ये दोनों बराबर है। देखो चौवन यहाँ पे भी है, यहाँ पे भी है चौवन, पैंतालीस भी है, पैंतालीस भी है, क्या नहीं है उधर, पंद्रह नहीं है, इसलिए यहाँ पे डिफरेंस है, वरना ये दोनों संख्याएं बराबर बराबर करने के लिए यहाँ पंद्रह हमने लिख दिया। तो राइट ऑप्शन होगा हमारा ख, क्योंकि सेम बनाना है हमें, चौवन है, पैंतालीस है और पंद्रह है, लेकिन दूसरी संख्या में क्या है, चौवन प्लस पैंतालीस प्लस क्या नहीं है, पंद्रह नहीं है, ठीक है। तो राइट ऑप्शन होगा हमारा ख। धवन ने दो सौ पैंतीस रन बनाए हैं, जबकि विराट कोहली ने दो सौ तिरपन रन बनाए। बताओ किसने अधिक रन बनाए, देख के बताओ आप। इसने सबसे ज़्यादा रन, इसने बनाए हैं ज़्यादा रन, किसने, विराट ने। तो राइट आंसर होगा हमारा कोहली ने। ठीक है, विराट कोहली ने। अगला क्वेश्चन है, इनको हम हम ऐड कर देंगे, जोड़ देंगे। राइट आंसर होगा हमारा सौ। अगला क्वेश्चन है, इसको भी हमें जोड़ना है क्योंकि निशान आपको पता है जोड़ का है। आठ सौ आठ सौ में सेवेंटी एट जोड़ना है, फिर नौ जोड़ना है। ठीक है, यहाँ पे कुछ नहीं लिखा हुआ है तो इसको ज़ीरो लगा लेते हैं। नौ और आठ सत्रह, यहाँ पे कैरी वन सेवन सात और एक आठ और आठ, ये हमारा राइट ऑप्शन होगा क। अगला, ये थे बच्चों आज के हमारे क्वेश्चन।